दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अयन और आप देख रहे हैं Our End User Book. आज जो प्रोडक्ट आपके सामने है आप देख सकते हैं, यह है इमामी का 7 Oils In One। इस प्रोडक्ट की एड हर एक टीवी चैनल में आते हैं, हर एक शॉप में मिलता है, कभी न्यूज़पेपर में आते हैं, कभी मैगजीन पे आते हैं, हर एक जगह पे आते हैं। बहुत जाना पहचाना प्रोडक्ट है। ये रिव्यू इसलिए है, यहाँ पे सिर्फ मैं अपना एक्सपीरियंस, मेरा खुद का जो एक्सपीरियंस है इस ऑयल के साथ और मेरा परिवार का जो एक्सपीरियंस है वही मैं आपको बताऊंगा। साथ में मैं ये भी बताऊंगा इसमें इंग्रेडिएंट्स और इसकी कीमत। मैं कोई डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं हूँ, कोई हेयर एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं आपकी तरह ही एक आम ग्राहक हूँ और मैं बताऊंगा मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है इस हेयर ऑयल के साथ वही मैं आपको शेयर करूंगा। इसको मैं बहुत दिन पहले इस्तेमाल करता था, अभी मैं दूसरे ऑयल पे स्विच ओवर कर गया हूँ, वो मैं एंड में बताऊंगा ऐसा क्यों किया मैंने। ये हेयर ऑयल बेसिकली मेरे घर वाले अभी इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे लिखा गया है कि 7 Oils In One यानी 7 तेलों का गुण एक तेल में और Damage Control Hair Oil. उसके नीचे क्या लिखा गया है, यहाँ पे 7 हर्बल कॉम्प्लेक्स लिखा गया है, oils of almond, argan, jojoba, amla, walnut, olive oil, coconut से बना है ये ऑयल और ये नॉन स्टिक भी है। तो ये इसका खास बात है। तो आप देख लिए, चाहे तो वीडियो को थोड़ा पॉज करके देख लीजिए। इसका कीमत जो है वो है 100 एम एल का सिक्सटी रुपीज़ और मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट से हमें ये पता चलता है ये प्रोडक्ट लगभग 3 साल चल सकता है। यहाँ पे कंपनी ने और कहा है, आप देख सकते हैं reduce hair fall up to 96%, मतलब आपका हेयर जितना अभी स्ट्रांग है उससे 96% बेटर होगा और makes hair up to 20 x stronger, आपका हेयर अभी जितना है उससे 20 एक्स स्ट्रॉन्गर होगा। साथ में कोई स्टार मार्क दिया गया है, मतलब कंडीशन अप्लाई वही कुछ, अ, यहाँ पे लिमिटेशन वगैरह हो सकता है। यहाँ पे लिखा गया है कि यह हेयर ऑयल आपका हेयर को सिल्की, सॉफ्ट, ब्यूटीफुल, हेल्दी बनाया है, बनाएगा, ऐसा कुछ हर एक हेयर ऑयल शैम्पू में लिखा होता है। तो ये है हेयर ऑयल का फंडा। अभी मैं बताऊंगा जी हेयर ऑयल के साथ मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा है। देखिए, मुझे जितना पता है किसी भी हेयर ऑयल को इस्तेमाल करने का अच्छा तरीका है रात को, यानी सोने से पहले। अगर आप सोने से पहले थोड़ा सा अपने हाथ में ले लीजिए हेयर ऑयल, किसी पत-, बा-, डिब्बा में कुछ में ले सकते हैं, अ, वहाँ पे ले लीजिए और हाथ की जो फिंगर टिप है, फिंगर टिप का मतलब ये ऊपर का हिस्सा, थोड़ा सा ले लीजिए फिंगर टिप में और स्कैल्प में, बाल में नहीं, स्कैल्प में हल्के से मसाज कीजिए। बस इतना ही करना है, अपनी सारी सर पे मसाज कर लीजिए और सो जाइए। सुबह उठ के नहाने के बाद थोड़ा सा शैम्पू कर लीजिए ताकि वो स्कैल्प से हेयर ऑयल हट जाए। यह है हेयर ऑयल का आसान तरीका और सही तरीका इस्तेमाल करने का। मगर बहुत लोगों का यह कहना है कि रात में हेयर ऑयल यूज करना पॉसिबल नहीं है, तो क्या करें? तो नहाने से एक से दो घंटा पहले आप ये हेयर ऑयल को इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक उसी तरीके से हाथ में ले लीजिए, फिंगर टिप के इस्तेमाल से आपकी स्कैल्प में हल्के से मसाज कीजिए और नहाने के वक्त शैम्पू जरूर कीजिए, क्योंकि स्कैल्प से ये हेयर ऑयल रहना ठीक नहीं है, वो हटाना जरूरी होता है। शैम्पू कुछ भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं, किसी हर्बल शैम्पू यूज कर सकते हैं, दूसरे कुछ शैम्पू यूज कर सकते हैं। अभी तो ये इमामी सेवन इन ऑयल के साथ केस किंग का जो एलोवेरा शैम्पू है वो मुफ्त में मिल रहा है, आप चाहे तो लोकल शॉप में सर्च कर सकते हैं। मैं इसका Best Buy Link वो भी मैं दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप चाहे तो उससे खरीद सकते हैं। मैं, अब मैं शेयर करूंगा मेरा अपना एक्सपीरियंस। देखिए, ये हेयर ऑयल तो मैं बहुत पहले इस्तेमाल करता था और अभी भी मैं कह रहा हूँ ये हेयर ऑयल बहुत अच्छा है और जो नॉन स्टिक है, बिल्कुल ये नॉन स्टिक है, बिल्कुल चिपकता नहीं है, एक नॉन स्टिक हल्का सा फीलिंग्स है और इसका स्मेल जो है ना बहुत बढ़िया है, शायद आपको अच्छा लगेगा मेरी तरह, इसका स्मेल भी अच्छा है। ये जो वादा करता है कि आपकी हेयर फॉल रोकेगा, हेयर, हेयर को स्ट्रांग बनाएगा, वो कुछ हद तक सही है। हाँ, ये हेयर फॉल को थोड़ा बहुत रोकता है और हेयर को सॉफ्ट भी बनाता है। हाँ, ये हेयर को सॉफ्ट भी बनाता है। मगर आप ये सवाल उठता है तो इतना कुछ करता है तो मैं ये हेयर ऑयल को क्यों छोड़ दिया, क्यों स्विच ओवर कर गया ये वैस्मॉल ब्लैक हेयर ऑयल पे? वो इसलिए ये प्रीमैच्योर ग्रेइंग जो मेरा मेरा बेसिक प्रॉब्लम था, जो कम उम्र में बाल सफेद हो जाना, ये प्रीमैच्योर ग्रेइंग को बिल्कुल ठीक नहीं कर सकता है। प्रीमैच्योर ग्रेइंग के लिए आप ये ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, वैस्मॉल का जो ब्लैक हेयर ऑयल, इसका अलग सा रिव्यू है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ट में मैं इसका लिंक दे दिया हूं, आप जरूर देख लेना उसे। तो ये प्रीमैच्योर ग्रेइंग को ठीक नहीं कर सकता है, कोई, कोई असर नहीं फेंकता, तो इसलिए मैं इसको स्विच ओवर कर गया। मगर अब डेली यूज के लिए ये हेयर ऑयल और हेयर फॉल की समस्या के लिए ये हेयर ऑयल बिल्कुल परफेक्ट है और नॉन स्टिक है, हल्का सा फीलिंग्स है, आप जरूर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बारे में ज्यादा कुछ जानना है, कुछ सवाल है, देखिए मैं एक आपकी तरह ही ग्राहक हूं, मुझे जितना जानकारी था आपको दे दिया, और आगे कुछ जानना है तो ये रहा इसका कस्टमर केयर। देखिए कस्टमर केयर का नंबर टोल फ्री नंबर है, बिल्कुल आप बिना मन में सवाल किए इसको कॉल कर सकते हैं, आपको आंसर मिल जाएगा, आप चाहे तो उनसे पूछ सकते हैं। ये रहा उसका कस्टमर केयर नंबर, आप नोट डाउन कर लीजिए। तो मुझे जितना जानकारी था दे दिया, इसके बारे में और कुछ आपका सवाल है, मुझसे कुछ सवाल है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में दे देना, मैं इसका आंसर ज़रूर देने की कोशिश करूंगा और आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और आप चाहे तो मेरे Best Buy Link से भी ये हेयर ऑयल खरीद सकते हैं। इसी के साथ ये
साथ में भैसमॉल और जो केसकिंग है इसका रिव्यू भी ज़रूर देखना। मेरे चैनल में इसी तरीके की बहुत सारी वीडियो आती है। वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मैं अयन आपसे विदा लेती हूँ। हम फिर मिलेंगे बहुत जल्दी ऐसे किसी वीडियो के साथ। आपका कोई सवाल है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देना, मैं इसका आंसर हंड्रेड परसेंट आपको दूंगा मेरी नॉलेज से। नमस्कार।